हेलो संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains पर। मैं पंकज तिवारी एक बार फिर आपके लिए लेकर के आया हूं उसी कक्षा ग्यारहवीं की शाश्वती का जो हमारा पाठ चल रहा था mano hi mahatam dhanam, उसी का हम अभ्यास कार्य अब आपको हल करवाने वाले हैं। तो हम लोग उसी क्रम पर चलते हैं, बने रहिए हमारे साथ Magnet Brains पर। चलिए आगे देखते हैं हम। देखिए चतुर्थ पाठ हमारा चल रहा था, नीचे लिखा हुआ है NCERT Solutions, ठीक है ना। मतलब हम अभ्यास कार्य को करने वाले हैं। अभ्यास कार्य का मतलब समझ रहे हैं ना कि जो हमारे पाठ के अंत में जो क्वेश्चन हमारे दिए होते हैं, जो प्रश्न हमारे दिए होते हैं, तो उनको हमको क्या करना है, अब हल करना है। चलिए देखते हैं हम आगे आगे देखेंगे। पहला प्रश्न हमारा अभ्यास कार्य में आया है, क्या आया है देखें। अधो लिखता नाम, अधो माने नीचे, अधा, ठीक है ना। यहां पर देखिए विसर्ग संधि है, अधा लिखिता नाम, लिखिता नाम में षष्ठी विभक्ति का बहुवचन लगा है। क्या लगा है? षष्ठी विभक्ति का बहुवचन। तो अधा माने नीचे और लिखिता नाम माने लिखे हुए हैं, ठीक है ना। नीचे लिखे हुए प्रश्ना नाम माने प्रश्नों को, ठीक। उत्तरम संस्कृतेन देयम, संस्कृत में या संस्कृत के द्वारा। यहां पहले वैसे तो लिखा हुआ है संस्कृत से तृतीया, तो के द्वारा या से, तो संस्कृत से देयम माने दीजिए या के द्वारा दीजिए, ठीक है ना, याद रखिएगा। तो अधो लिखिता नाम प्रश्नानाम उत्तरम, इन नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर संस्कृत के द्वारा दीजिए दो, ठीक है ना। पहला प्रश्न क्या आ रहा है हमारे सामने वो हमको दिखना है, ठीक है ना। ध्यान से देखें, mano hi mahatam dhanam इत्यस्य पाठः कस्माद् ग्रंथात् संकलितः। मैंने आपको बार बार कहा है कि पाठ का परिचय आप लोगों को और प्रसंग विशेष रूप से आपको तैयार करके रखना है उससे, क्योंकि वन लाइन के हमारे जो फैक्ट होते हैं, जो हमारे एक पद में ही प्रश्न का उत्तर देना होता है, वो बहुत ज्यादा प्रश्न पूछ लेते हैं ऐसे। mano hi mahatam dhanam, मान मान सम्मान ही सबसे बड़ा धन है, इत्यस्यम इत्यम पाठा, यह पाठ जो हम पढ़ रहे हैं चौथा पाठ, उसमें कस्माद ग्रंथात, किस ग्रंथ से संकलिता माने लिया गया है, किस ग्रंथ से संकलित किया गया है। mano hi mahatam dhanam इत्यम पाठा महाभारत ग्रंथात संकलिता, किस ग्रंथ से संकलित किया गया है? महाभारत ग्रंथ से। और महाभारत के अंदर भी मैं आपको बता दूं कि महाभारत के उद्योग पर्व के 131 से लेकर के 134 अध्याय तक का इसमें वर्णन किया गया है, ठीक। तो हालांकि अपन लोगों को तो यहां पूछा है कि किस ग्रंथ से, तो हम महाभारत लिख सकते हैं, लेकिन पता होना चाहिए, कभी अभी आगे प्रश्न मिल भी सकता है आपको कि महाभारत के किस अध्याय से किस अध्याय तक लिया गया है इसमें वर्णन, तो वो भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। आगे देखेंगे, कि दूसरा हमारा प्रश्न है, विदुरा कुत्र विश्रुता आसीत? विदुरा कुत्र विश्रुता आसीत? विदुरा जो थी वो कहां पर आश्रित थी और कहां पर क्या सुनती थी, ठीक है ना। तो राज संसत्सु, राज संसत्सु का मतलब होता है राज्यसभा में, वही बोल रही थी ना, कहां पर बोली, कहां पर उसने समझाया, ठीक है ना। तो विदुरा राज संसत्सु मंत्रियों में, राज्य के जो मंत्री थे उनमें क्या थी, विस्तृता आश्रित थी, ठीक है ना, संलग्न थी और बहुत ही न्याय पारंगत और न्यायशाली हमारी विदुरा थी, ठीक। आगे देखें, कुत्र माने कहां, कुत्र माने कहां, ठीक, तो कहां, इसीलिए उस कुत्र की जगह पर ही इस शब्द को जोड़ा गया है, राज संसत्सु विस्तृता आसीत। साधारण देखिए प्रश्न को सीखना है तो विदुरा विस्तृता आसीत, विदुरा विस्तृता आसीत, बीच में केवल राज संसत्सु शब्द को जोड़ा गया। किसको जोड़ा गया है? राज संसत्सु शब्द को बस जोड़ा गया है। तो याद रखिएगा कि ऐसे भी आप याद कर सकते हैं कि इसमें कौन सा शब्द जोड़ा गया। mano hi mahatam dhanam इत्यम पाठस्य कस्मात् ग्रंथात, महाभारत ग्रंथात, केवल महाभारत को जोड़ा गया है इसमें, ठीक है ना। तो ऐसे भी प्रश्नों को आप क्या कर सकते हैं, थोड़ा तैयार कर सकते हैं। विदुरायाह, विदुरायाह षष्ठी या पंचमी में बनता है, तो विदुरा के, तो यहां अर्थ निकल रहा है कि विदुरा के मतलब षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। विदुरायाह पुत्रः, विदुरा के पुत्र केन पराजितः अभवत, ठीक है ना, किससे पराजित हो गए थे? विदुरा के पुत्र, जो विदुरा का पुत्र था कौन? संजय, किससे पराजित हुआ था? तो देख लीजिए कि सिंधु राजन, सिंधु प्रांत के जो राजा थे सिंधु राजन, उनसे सिंधु राज के द्वारा पराजित हुआ था कौन? संजय, ठीक। तो इसमें भी देखें विदुरायाह पुत्राः सिंधु राजेन पराजितः अभवत, बिल्कुल बिल्कुल ज्यों का त्यों याद रखना, प्रश्न में कोई दिक्कत नहीं होती है, हम उसको अगर चाहें तो बहुत अच्छे से क्या कर सकते हैं, हल कर सकते हैं। अब हमें यहां सिंधु राजेन केन लगा है। कभी कभी क्या होता है कि हम लोग इसको प्रश्नों को हल करते हैं तो प्रश्न को हल करते हैं, बोले आपने कैसे यहां पर सिंधु राजेन कर दिया है, तो ये देखना है कि इसमें देखो केन है, हमने आपको अभी बताया है कि किम के रूप देखे थे, किसके रूप? किम के। तो किम तृतीया विभक्ति में बनता है कम, कह कम केन, कसमई कस्मात कस्य कस्मिन, तो केन बना तृतीया में, और तृतीया में केन बना तो राज सिंधु राज भी लिखा होगा तो हमें लिखना पड़ेगा सिंधु राजेन, क्योंकि तृतीया विभक्ति ही लगानी पड़ेगी। किसके द्वारा? अब यहां पूछा विदुरा का पुत्र किसके द्वारा पराजित हुआ, किसके द्वारा पराजित हुआ? तो विदुराया, विदुरा का पुत्र सिंधु राज के द्वारा पराजित हुआ। किसके द्वारा पराजित हुआ? सिंधु राज के द्वारा पराजित हुआ, या सिंधु राज से पराजित हुआ। तो इस प्रकार का अर्थ निकालना पड़ेगा, इसीलिए हमको क्या है, एक एक चीज को ध्यान में रखना पड़ेगा। गा नंबर प्रश्न था हमारा, गा के बाद अगला प्रश्न हमारा है घा नंबर का। उसी में देखिए पहले प्रश्न के अंतर्गत हम लोग चल रहे हैं। घा नंबर का प्रश्न मतलब चौथा, कि कहा स्त्री पुमान वा न भवती।
कौन स्त्री और पुरुष नहीं होता, ठीक है ना, कौन स्त्री और पुरुष नहीं होता। अब देख लें, जब वहां पर विदुरा अपने पुत्र को समझा रही थी तो उसी समय उसने कहा था कि अगर जो ऐसा नहीं कर सकता है, जो अपने बाहुबल के द्वारा ऐसा कार्य नहीं कर सकता है, सोता रहता है, जो पराजित होकर के मान सम्मान की रक्षा नहीं कर सकता है, वह क्या है? बोले देखो ये लिखा है, मानवाः यस्य महद अद्भुतम वृत्तम न जल्पन्ति यश्च राशि वर्धमाना त्रिचा नैव स्त्री न पुमान भवति। मानव वह मानव मानवाः वह वे मानव यस्य महद अद्भुतम वृत्तम न जल्पन्ति। ठीक, जो अपने सम्मान को और मान सम्मान को नहीं बचा सकता है वो अपना वही वह ना तो पुरुष है और ना ही स्त्री है। इस प्रकार का किसने, विदुरा ने अपने पुत्र से कहा। ठीक, अगला प्रश्न हमारा है, कहा अमात्यानाम हर्षम न आददाति। का माने, ठीक है ना, किसको, अमात्या माने अमात्य माने मंत्री, ठीक, हर्षम न ददाति अपने मंत्रियों को क्या है, हर्ष नहीं दिया था, आ न ददाति, आ ददाति। यह आत्मनः प्रिय सुखम न जहाति सह आत्मनाम हर्षम न आददाति। जो अपने अपने प्रिय बंधुओं को और अपने मंत्रियों को प्रसन्न नहीं रख सकता है वो क्या है, वह राज्य शासक बनने का उत्तराधिकारी नहीं होता है। ये हमारे अगले प्रश्न में उन्होंने कहा है, ठीक है ना। तो कहा अमात्यानाम हर्षम न आदधाति, ठीक, तो यहां पर कहा की जगह यह आत्मना, यह जो अपने आत्मसम्मान और प्रिय बंधुओं को, प्रिय सुखम, अपने प्रियो को, अपने सगे संबंधियों को, अपने रिश्तेदारों को सुख नहीं दे सकता और अपने न जहाती सह आत्मिया नाम, अपने मंत्रियों को प्रसन्न नहीं रख सकता है, वह राज्य का उत्तराधिकारी बनने का अधिकारी नहीं होता है, वह राजा अच्छा नहीं होता है जो अपने मंत्रियों को और अपने सगे संबंधियों को क्या है, प्रसन्न नहीं रख सकता, प्रजा को प्रसन्न नहीं रख सकता, वह क्या है, राजा बनने का उत्तराधिकारी नहीं होता है और उसका जीवन व्यर्थ होता है कुल मिलाकर के, ठीक है ना। चलिए आगे देखेंगे हम, अगला हमारा प्रश्न होगा उसी में अपुत्रया मात्रा किम आभरणम कृत्यम न भवति। अपुत्रया माने ऐसे पुत्र का मात्रा माने माता से क्या आभरण माने अलंकृत नहीं होता है, ठीक है ना। ऐसा पुत्र माता के द्वारा या अपने आभरणों के द्वारा अलंकृत नहीं होता। कैसा बोले, अपुत्रया मात्रा पुत्रो अपेक्षण आभरणम कृत्यम न, पुत्र की अपेक्षा के लिए, ठीक है ना। ऐसी माता को ऐसे पुत्र की आवश्यकता नहीं होती है जो क्या है, अपेक्षाकृत उनकी खरी बातों पर ना उतरे ऐसा, ठीक है ना। कस्य जीवितम अर्थवत भवति, किसका जीवन क्या होता है, किसका जीवन अर्थवत होता है, अर्थवान होता है, पुरुषार्थ के लिए जो संसार में जन्म लेता है, ऐसा कौन होता है कि जिसका जीवन क्या होता है, पुरुषार्थ के लिए होता है। यम आश्रित्यम सर्वे भूतानि जीवंती, वह जो ये दूसरों को आश्रय देता है और सभी प्राणियों की जीवंती, जीवंती माने जीव दूसरों के लिए जीता है, तस्य जीवितम अर्थवतम अस्ति।
जो दूसरों के लिए जीता है उसी का जीवन अर्थवत होता है, अन्यथा किसी का जीवन बोले अर्थवत नहीं होता, अर्थवान नहीं होता है। अर्थात हम ऐसा कह सकते हैं कि हमारा पृथ्वी पर जन्म लेना तभी संभव है कि जब हम दूसरों के परोपकार के लिए जिएं। अपने लिए तो जीना एक ठीक है, साधारण चीज है, सब व्यक्ति अपने लिए जीते हैं, लेकिन जो दूसरों के लिए जिए, परोपकाराय, परोपकार के लिए, ठीक है ना, तो जो परोपकार के लिए जीता है उसका जीवन क्या है, बोले अर्थवान होता है, क्योंकि वह इस लोक में भी अपना जीवन सार्थक करता है और परलोक में भी अपने जीवन को क्या कर लेता है, सदगति की ओर ले जाता है, और उससे प्राप्त क्या है, ऐश और आराम को क्या करता है, यशः माने अपनी सुख कीर्ति को प्राप्त कर लेता है। चलिए आगे देखेंगे हम इसी के साथ अगला प्रश्न हमारा होगा दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न क्या है कि या आत्मना, या यह आत्मना, ठीक है ना, यह आत्मनः, यहां खाली स्थान, अचिरेण सह अस्य श्लोकस्य आशयम हिंदी भाषायाः स्पष्टीकृता। जो हमारा ये प्रश्न दिखा है, ये हमारा प्रश्न है, उन्होंने यहाँ पर क्या है, रिक्त स्थान में या डॉट डॉट करके उन्होंने थोड़ा संक्षिप्त रूप में संकेत दिया है हमें कि जो हमारा श्लोक लिखा था जो यहाँ पर, उसका हिंदी में अनुवाद क्या होगा। अगर हमें पाठ अच्छे से तैयार नहीं है तो ये हमारा प्रश्न क्या है, हमसे परीक्षा में नहीं बनेगा। इसीलिए याद रखना है हमें कि इसमें वर्णन क्या है। इस श्लोक का आशय यह है, क्या है इस श्लोक का आशय यह है कि जो व्यक्ति अपनी सुख सुविधा को त्याग करके, यह आत्मना, अपनी आत्मा को, अपनी अपनी सुख सुविधाओं को त्याग करके, छोड़ करके क्या करता है, सफलता प्राप्त करता है अथवा समृद्धि की आशा करता है, समृद्धि की आशा करता है, अपनी सुख चाहने की इच्छा करता है और समृद्ध होने की इच्छा करता है, यश और संपत्ति से भरपूर पाने की इच्छा करता है। जीवन में सर्वोपरि समृद्धि का मतलब ही होता है कि हर प्रकार से आप समृद्धशाली बन जाएं। क्या बन जाए, हर प्रकार से समृद्धशाली बन जाए और ऐसा जीवन बन जाए, बोले सुख सुविधाओं को त्याग करके समृद्धि की आशा करता है, ऐसा व्यक्ति शीघ्र ही अपने मंत्रियों की क्या कर लेता है, प्रशंसा। अपने मंत्रियों को ऐसा ऐसा व्यक्ति जो आगे बढ़ने की कोशिश करता है उससे सदैव मंत्री क्या रहते हैं, बोले प्रसन्न रहते हैं, प्रसन्नता की वृद्धि करता है, अपने मंत्रियों को भी प्रसन्न कर लेता है। भाव यह है कि त्याग के बिना सफलता संभव नहीं है। इसीलिए मानव जीवन में हमें हमेशा त्याग की भावना रखनी चाहिए। त्याग का मतलब ये नहीं कि अपना जीवन त्याग दें ना, जीवन नहीं त्यागना है, लेकिन हमें संघर्ष करना है। संघर्ष का मतलब ही होता है त्याग। अगर हम नित्य प्रतिदिन क्या है कठिन से कठिन परिश्रम करते हैं और तो एक ना एक दिन हमको उसमें सफलता जरूर मिलती है और आगे चल करके हमें उसमें सुख भी मिलता है।
इसलिए निरंतर पहिए की तरह चक्र की भांति हमें अपने जीवन को चलाना चाहिए और क्या है, आगे बढ़ने की हमें हमें क्या करना चाहिए, चेष्टा करनी चाहिए। चलें आगे देखेंगे। ये हमारा दूसरा प्रश्न था जिसमें उन्होंने हिंदी में प्रश्न पूछा, आशय स्पष्ट किया, ठीक है ना। अब देखें रिक्त स्थानाम पूर्ति विधेय, रिक्त स्थानों की हमें पूर्ति करना है। विदुरा औरसम पुत्रम, विदुरा का औरस पुत्र कौन था? औरस पुत्र का मतलब होता है सगा पुत्र। सगा पुत्र कौन था बताने की जरूरत है क्या? हे काया, हे का पुरुषा खाली स्थान मा स्वेसा, काय, कायर पुरुष किसके लिए कहा गया था? तत्कृते स्वयमेव मग्नः खाली स्थान उद्भावया, यह प्रिय सुखे खाली स्थान श्रियम मृग्यते, ठीक है ना, मृगयते। माम पश्यन्त्याह खाली स्थान अपि सर्वतः किम सर्वभूतानि यमा जीवंती और सह यथावत खाली स्थान चकारा। ये खाली स्थान हमने यहां पर देखे हैं। खाली स्थान के बाद इसमें हमें प्रश्न भरना है कि किसने, साधारण ये वाक्य हैं, किसने किससे कहा है, कौन सी सूक्ति कहां कही है, तो सीधे जोड़ते जाएंगे और हमें क्या है, हल मिलता जाएगा। चलिए देख लेते हैं हम लोग। ये देखें, ये देखा विदुरा और पुत्रम जगहे, क्या लिखा? जगहे हे का पुरुषा एव पराजिता, ठीक है ना। ये पूरी सूक्ति की सूक्ति रखी है। तत्कृते स्वयमेव मग्ना कुलम उद्भावय यह प्रिय सुखे हित्वा श्रियम मृगयते, ठीक। माम पश्यंता पृथिव्याम अपि सर्वथा किम, ठीक। संजय संजय यम जीवंती सर्वभूतानि, ठीक। सा यथावत जैसे अनुशासनम तथा तत्सर्वम चकारा, ठीक है ना। तो जो जीवन का हितार्थ चाहता है वो निश्चित है कि अपने से बड़े लोगों की क्या करता है, बात को श्रवण करता है और मान लेता है। चले अगला हमारा प्रश्न क्या रहेगा वो हम आगे देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा चौथा नंबर का रहेगा और वो है देखिए अधोलिखिता नाम शब्दानाम विलोमा नाम लिखत, ठीक है ना। जो हमारे नीचे लिखे हुए शब्द हैं उनके विलोम शब्द लिखना है। क्या लिखना है? उनके विलोम शब्दों को हमें पूरा करना है जो हमारे नीचे प्रश्न दिए हुए हैं। विलोम शब्दों को कैसे पूरा करना है वो देखें। विश्रुता सत्या अधर्मज्ञम अमित्रान का पुरुषा अचिरेण आसाध्य। विलोम जानते हैं, विलोम का मतलब क्या होता है? विलोम का मतलब होता है विपरीत। विलोम का मतलब विपरीत होता है और विपरीत का मतलब ये होता है कि साधारण विलोम शब्द दो प्रकार के होते हैं, एक होता है पूर्ण विलोम और एक होता है अपूर्ण विलोम। पूर्ण विलोम का मतलब होता है जो हमारा सटीक अर्थ को देता है, जैसे का तैसा ही विलोम जो बन जाए वही तत्सम का तद्भव, देशज का देशज, विदेशज का विदेशज, ठीक है ना। तत्सम पद, यहां तो सारे तत्सम पद आएंगे ही हमारे, क्योंकि संस्कृत के शब्द हैं और सारे शब्द हमारे तत्सम में ही आएंगे और तत्सम शब्दों में ही हमें क्या है, विलोम देखना होता है। वही हमारा क्या होता है, पूर्ण विलोम होता है। पूर्ण विलोम के आधार पर हमें हमें विलोम शब्दों को क्या करना चाहिए, हल करना है।
देखते हैं विलोम का मतलब विपरीत अर्थ कैसे निकालते हैं। पहले रहेंगे शब्दाह, दूसरी तरफ रहेंगे विलोम शब्दाह, ठीक है ना। याद रखिएगा विश्रुता, क्या लिखा है? विश्रुता माने होता है अविश्रुता, अविश्रुता, विश्रुता अविश्रुता, ठीक, सुना गया नहीं सुना गया। सत्या सत्य, असत्या माने झूठ। और अधर्मज्ञम जो धर्म का नहीं जानकार ना हो, धर्मज्ञम माने जो धर्म का जानकार हो। अमित्रान जो मित्र ना हो, और मित्रान मतलब मित्र हो। का पुरुषा माने कायर पुरुषा, और वीर पुरुषा माने वीर पुरुषा, ठीक है ना। और कायर पुरुष तो समझते हैं जो रणभूमि से भाग ले। अचिरेण दीर्घ, और चिरेण माने ये बहुत शीघ्र, और ये चिरेण माने बहुत ज्यादा शीघ्र, ठीक है ना। असाध्य माने छोड़कर, और अनासाध्य, ठीक है ना। असाध्य का मतलब होता है मिलना या जुड़ना, ठीक, और अनासाध्य का मतलब होता है छोड़ना, अलग होना। समझ में आया? ये विलोम शब्द थे हमारे। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न हमारा होगा पंचभी वाक्य विदुरायाः चरित्र वर्णयत। देखिए यहां पर पंचमी लगी हुई, वो तृतीया का बहुवचन लगा है, पंचभी, पंचभी पांच, पंचभी वाक्य, पांच वाक्यों के द्वारा, ठीक है ना, विदुरायाः विदुरा के चरित्र का वर्णन करो, पांच वाक्यों के द्वारा। अर्थात जो पांच वाक्य लिखना है हमें, वो वाक्य हमारे विदुरा के चरित्र की विशिष्टता को प्रदर्शित करें, वैशिष्ट चारित्रिक विशेषता। तो देखिए आप सीधे पाठ से भी लिख सकते हैं, सीधे सीधे विदुरा छात्र धर्म धर्मरतः आसीत। विदुरा छात्र मतलब क्षत्रिय धर्म की क्या थी, जानकार थी। सा दीर्घदर्शिनी श्रुतवाक्य च आसीत, वह दीर्घदर्शिनी दूर देखने वाली थी और श्रुतवाक्य अच्छी वाणी को सुनकर बोलने वाली थी, और मतलब सही सही सुनकर के सही बोलने वाली थी। सा राज संसस्तु विश्रुता आसीत, वह राजभवन में क्या है, राज्यसभा में मंत्री पदों पर क्या है, आसीत थी। सा बहुश्रुता आसीत, वह बहुत अच्छा निर्णय या सुनने वाली थी। सा सत्यवादिनी आसीत, वह सत्यवादिनी भी थी। कैसी थी? सत्यवादिनी, सत्य की, सत्य का पालन करने वाली थी, सत्य का साथ देने वाली थी। चलें आगे देखेंगे, अपने हमारे ये पाठ से भी मिल जाएंगे हमको, और भी वाक्य बना सकते हैं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। अब देखें, यमा जीवंती खाली स्थान जीवंतार्थवत अस्य श्लोकस्य अन्वयम लिखत। केवल क्या लिखना है इसका? अन्वय लिखना था। अन्वय का मतलब होता है व्यवस्थित। अब पूरा हमें जब इसका श्लोक आ, आता होगा तभी हम क्या लिख पाएंगे, अन्वय लिख पाएंगे। अब देखें इसमें अन्वय में क्या है, संजय सर्वभूतानि यम पुरुषम पक्वम ध्रुवम युव आसाद्य आजीवंती तस्य जीवितम अर्थवत।
देखिए हम आपको बता दे रहे हैं कि इसमें क्या है, आपको एक एक चीज को, एक एक शब्द को क्या है अन्वय के रूप में देखना होगा। हे संजय, सर्वभूतानि, ठीक, सर्वभूतानि जो सभी प्राणी हैं, पुरुष हैं, ठीक, और उनका पुरुषार्थ, उनका जीवन कब सफल होता है? बोले जिस प्रकार से, बोले ध्रुवम माने फलदार वृक्ष होता है और उसके फल पक जाते हैं, उसी के समान असाध्य आजीवंती तस्य जीवितम अर्थवता। जिस प्रकार से पके हुए वो वृक्ष जो हमारा फल देने वाला वृक्ष होता है, जो परोपकार के लिए फलता है, उसी प्रकार से अगर हम दूसरों के लिए क्या है अपना जीवन निछावर कर दें, दूसरों के पुरुषार्थ के लिए जिए, तो उसी का जीवन क्या होता है, अर्थवत होता है। ऐसा इसमें इस श्लोक में बोला गया, उसी का अन्वय हमें यहाँ लिखना था अभ्यास कार्य में, ठीक है ना। चलिए इसका हम पूरा भावार्थ, अन्वय, शब्दार्थ, व्याख्या आपको किसमें बता चुके हैं। हमारी जो पुरानी क्लासें थी उसमें हमने भाग तीन में जो हमारा अर्थ था, भाग दो में, उसमें आप देख सकते हैं, ठीक है ना। इसका हम डिटेल भी आपको करवा चुके हैं, उसमें देख लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न रहेगा सातवां। हमारा सातवां प्रश्न क्या है वो देखेंगे कि अधोलिखित पदानाम, अधोलिखित पदानाम संस्कृत वाक्येषु, अधोलिखित पदानाम संस्कृत वाक्येषु, नीचे लिखे हुए पदों को संस्कृत वाक्यों में प्रयोगम कुर्वत। क्या करना है? प्रयोग करना है, संस्कृत वाक्यों में प्रयोग करना है इसको। पहला लिखा हुआ है विश्रुता, दूसरा शयानम, तीसरा लिखा हुआ है विदुषाम गतिम पक्वम क्षिप्ता। क्या क्या लिखा है कि विश्रुता, शयानम, दुष्ताम, गतिम, पक्वम, क्षिप्ता। अब देखेंगे हम इसको वाक्यों में प्रयोग कैसे करना है। इन्हीं से हमें वाक्य बनाना है, वही वाक्य का प्रयोग होता है कि ये अगर हमें बन जाते हैं तो हम लोग समझ लीजिए कि बहुत अच्छा कर पा रहे हैं। विस्तृता विदुरा राजसभा सुविस्तृता आसीत। कहां पर? राज्यसभा में कहां थी? आसीन थी राज्यसभा में, ठीक है ना। तो विदुरा, विदुरा राज्यसभासु विस्तृता आसीत शयानम सा शयानम पुत्रम निनिंद। कौन? वह अपने पुत्र से बोली कि सोना नहीं है। शयानम सोने के लिए रोका था ना, उठो जागो और क्या करो, संघर्ष करो, ऐसा कहा था। और विदुषाम का मतलब राम विदुषाम हर्षवर्धना आसीत, राम का विदुषाम हर्षवर्धना आसीत, हर्षवर्धन था, ठीक है ना। और गतिम भाग्यस्य गतिम कोपी ना जानाति, भाग्य की गति को कोई नहीं जानता है। गति शब्द का प्रयोग किया है गतिम का, कि भाग्य की गति को कोई नहीं जानता है, इसीलिए बोले भाग्य की गति पर हमें क्या करना चाहिए, चलना चाहिए।
भाग्य को कोई नहीं समझ सकता है, अवसर पाकर के वो निकल भी जाता है, कब क्या किसका भाग्य कहाँ जाना है इसको कोई समझ नहीं सकता। पक्वम मन होता है पक्वम फलम खादेत, पके हुए फलों की भांति यहाँ बताया गया है। क्षिप्ता धनुषा क्षिप्ता अयम सरह, जो उसी प्रकार से जो बाण दिए थे ना, धनुष रूपी बाणों को क्या है, बाणी रूपी बाणों को छोड़ा था, वही है धनुषा क्षिप्ता अयम सरह, वही होते हैं हमारे क्या, क्षिप्ता, छिपे हुए। सातवें प्रश्न के बाद हमारा चलेगा आठवां प्रश्न। चलिए आठवां प्रश्न इसमें नहीं है, यहाँ आज की क्लास हमारी यहीं तक रहेगी। हमारे अभ्यास कार्य में इतना ही था हमारा जो था उसको हमने क्या कर लिया, हल कर लिया। तो कोई बात नहीं, अब आगे हम लोग आगे चलेंगे अगली क्लास में और हम आपके लिए लेकर के आएंगे बहुविकल्पीय प्रश्न, ठीक है ना। और बहुविकल्पीय प्रश्नों के साथ आपको मिलेंगे क्या, कुछ परीक्षा उपयोगी प्रश्न भी मिलने वाले हैं, तो उनको भी आप लोगों को बहुत अच्छे से हल करवाएंगे। तो याद रखिएगा, magnet brains हमारी ऐसी संस्था है जहां पर आप लोगों को दी जाती है क्या, बिल्कुल निःशुल्क शिक्षा। इसीलिए चाहे वो किसी भी माध्यम का हो, हिंदी मीडियम का हो, चाहे इंग्लिश मीडियम का हो, सीबीएसई बोर्ड किसी से भी हो, यूपी बिहार कोई भी बोर्ड हो, तो आप लोगों को यहाँ पर निःशुल्क शिक्षा दी जाती है। और साथ ही साथ आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराए जाते हैं क्या, नोट्स। तो आप लोग संपर्क कर सकते हैं हमारी लिंक पर जाकर के। बने रहिए हमारे साथ magnet brains पर। धन्यवाद।